हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं Rpsc द्वारा जो आरएएस मुख्य परीक्षा करवाई जाती है उसका क्या सिलेबस रहता है और क्या उसकी परीक्षा योजना रहती है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो अभी 2023 के लिए नया तो सिलेबस अभी आया नहीं है, क्योंकि जब notification आएगा उसके साथ ही इसका सिलेबस है वो डाला जाता है। लेकिन फिर भी जो 2021 का सिलेबस है उस सिलेबस को ही हम देख सकते हैं, क्योंकि अब इस बार है वो सिलेबस में चेंज नहीं होने वाला है। तो चलिए हम बात करते हैं आरएएस की सिलेबस के बारे में। तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि ये जो पेपर है इसमें RAS मेंस में कुल चार पेपर होते हैं। पहला जो है वो जी एस वन होता है, जी एस टू होता है, जी एस थ्री होता है और फोर्थ पेपर होता है वो लैंग्वेज होता है, जिसमें सामान्य हिंदी और सामान्य इंग्लिश आती है। और ये जो चारों पेपर है वो 200-200 मार्क्स के होते हैं और प्रत्येक के लिए तीन-तीन घंटे का समय है वो दिया जाता है। और ये चारों ही पेपर रिटर्न होते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन इसमें नहीं पूछे जाते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं कि आरएएस का जो फर्स्ट पेपर होता है उसमें क्या-क्या सब्जेक्ट रहते हैं और उसके लिए हमें क्या-क्या पढ़ना है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और इससे आपके जो सभी डाउट्स हैं ना कि क्या पढ़ें, किसके लिए क्या पढ़ें और कितना पढ़ें, तो ये सब इसके अंदर आपका क्लियर होने वाला है। साथ में मैं आपको जो बुक्स है उनके बारे में बताऊंगा। ये बुक्स आपके लिए बहुत सफिशिएंट बुक होगी, इसके अलावा आपको ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं, इन्हीं में से ही क्वेश्चन है वो आ जाते हैं। तो इसके बाद हम देखते हैं कि फर्स्ट पेपर है जो जी एस वन है उसकी जो फर्स्ट यूनिट है उसके अंदर क्या-क्या आता है। तो कुल तीन यूनिट्स होती है फर्स्ट जो प्रत्येक पेपर होता है उसके अंदर जी एस वाले में तीन यूनिट होती है। इसमें जो फर्स्ट यूनिट है जी एस वन में वो है राज, ये जो हिस्ट्री को लेकर के फर्स्ट यूनिट है। तो जो फर्स्ट यूनिट है हिस्ट्री वाली, इसके अंदर तीन खंड बने हुए हैं। पहले खंड के अंदर तो आता है राजस्थान का इतिहास, कला, संस्कृति, साहित्य, परंपरा और धरोहर, ये आता है। और इस यूनिट के अंदर है वो एक तो इसके अंदर ये पूछते हैं कि प्रागैतिहासिक काल से 18वीं सदी के अवसान तक राजस्थान के इतिहास के प्रमुख युगांतकारी घटनाएं, यानी जो प्रमुख घटनाएं हैं उनके बारे में ये पूछता है। और महत्वपूर्ण जो राजवंश है उनके बारे में ये पूछ रहा है और उनकी प्रशासनिक एवं राजस्व व्यवस्था है इसके बारे में ये पूछ रहा है। इसके बाद आती है 19वीं और 20वीं सदी की जो प्रमुख घटनाएं हैं, यानी कि आधुनिक राजस्थान है उसे जैसे कि किसान और जनजातीय आंदोलन हो गया, राजनीतिक जनजागृति हो गई, स्वतंत्रता संग्राम हो गया यानी कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है और राजस्थान का एकीकरण, इसके बारे में ये क्वेश्चन पूछता है। इसके बाद है राजस्थान की धरोहर, यानी कि जो राजस्थान की विरासत है, हेरिटेज है, उसके बारे में ये क्वेश्चन पूछता है हमसे। तो इसमें आती है प्रदर्शन एवं ललित कलाएं, और हस्तशिल्प एवं वास्तुशिल्प, राजस्थान में विश्व विरासत के प्रमुख स्थल, राजस्थान में पर्यटन, मेले, पर्व, लोक संगीत एवं लोक नृत्य। इसके बाद आता है राजस्थानी जो साहित्य है, राजस्थानी लिटरेचर है, इसके बारे में पूछता है। प्रमुख कृतियाँ हैं और राजस्थान की जो प्रमुख बोलियाँ हैं उनके बारे में ये पूछता है। इसके बाद आता है राजस्थान के संत, लोक देवता एवं महत्वपूर्ण विभूतियाँ, जो प्रमुख व्यक्तित्व है उनके बारे में पूछता है। तो इन सब के लिए आपको ज़्यादा सिलेबस है नहीं राजस्थान का, तो हिस्ट्री और कला संस्कृति इन सभी को मिलाकर के जो राजस्थान का सिलेबस है इसको आप कवर करेंगे। जो राजस्थान अध्ययन की बुक्स है, जो राजस्थान अध्ययन की बुक्स है, एक तो जो नौवीं और दसवीं की नई बुक्स अभी लगी है Rpsc की वो, और एक जो पुरानी Rpsc की बुक्स है कक्षा नौ, दस, ग्यारह और बारह की चार, यानी कि छः किताब तो राजस्थान बोर्ड से आपको वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना, अगर आपके पास नहीं है तो उनसे आपका काम चल जाएगा, या फिर किसी बुक शॉप से परचेज कर लेना। बहुत छोटी छोटी किताबें हैं और बहुत ही सुंदर इसके अंदर है वो मैटर दिया गया है। इसके अलावा आप लक्ष्य या राज पेनोरमा में से या फिर हिंदी ग्रंथ अकादमी की बुक्स में से कोई भी एक जो गाइड बुक है उसको आप पढ़ सकते हो, अच्छी बुक्स है। इसके बाद इसके जो इकाई एक यूनिट फर्स्ट का जो खंड ब है उसमें हम देखते हैं कि क्या आता है। तो इसका जो खंड ब है इसके अंदर आती है राजस्थान सॉरी भारतीय इतिहास एवं संस्कृति आती है। इसके अंदर इंडियन जो हिस्ट्री और कल्चर है उसके बारे में पूछा जाता है। तो इसके बारे में अगर हम बात करें तो इसमें एक तो आती है भारतीय धरोहर, जो सिंधु घाटी सभ्यता है उससे लेकर के ब्रिटिश काल तक की भारत की जो ललित कलाएं हैं उनसे पूछा जाता है, और प्रदर्शन कलाएं, वास्तुकलाएं और साहित्य है इनके बारे में पूछा जाता है। तो इनसे तो ये मान के चलो कि RAS मेंस के अंदर एक क्वेश्चन आने ही वाला है कन्फर्म, जो कि 2016, 18 और 21 वाला मेंस था उसके अंदर यहाँ से एक क्वेश्चन कन्फर्म पूछा गया है। दूसरा है वो प्राचीन और मध्यकालीन भारत के धार्मिक आंदोलन और धार्मिक दर्शन है उनके बारे में ये पूछा जाता है। तो इसके अंदर देखो राजवंश वगैरह की कहीं भी जिक्र नहीं है कि कौन सा राजवंश है वगैरह, ये नहीं पूछा जाता है। प्राचीन और मध्यकालीन भारत से केवल धार्मिक और दर्शन जो धर्म दर्शन है उनसे पूछा जाता है। इसके बाद जो मॉडर्न इंडिया है उसमें 19वीं शताब्दी के प्रारंभ से 1965 ईस्वी तक आधुनिक भारत का इतिहास, जिसमें महत्वपूर्ण घटनाक्रम, व्यक्तित्व और मुद्दे हैं, उनको ये पूछ रहा है। इसके बाद आता है भारत का राष्ट्रीय आंदोलन, इसके विभिन्न चरण, धाराएं, प्रमुख योगदानकर्ता और देश के भिन्न भिन्न भागों से योगदान। तो यहाँ से RAS मेंस के अंदर एक क्वेश्चन है वो मोस्टली पूछा जाता है। इसके बाद आता है 19वीं और 20वीं सदी में सामाजिक और धार्मिक सुधार जो आंदोलन हुए थे, जो पुनर्जागरण बोल सकते हैं हम, इंडिया के अंदर जो हुआ था उससे क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर आता है स्वतंत्रता के बाद जो सुदृढ़ीकरण हुआ था इंडिया का, पुनर्गठन हुआ था, देसी रियासतों का विलय हुआ था, राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन हुआ था, इनसे पूछा जाता है। तो इन सब के लिए आपको क्या करना है कि जो एनसीईआरटी की बुक्स हैं उनसे आप क्या कर सकते हो कि जो जो ललित कलाएं हैं और सिंधु घाटी सभ्यता वगैरह है और धार्मिक आंदोलन दर्शन है, इनसे आप कवर कर सकते हो। एनसीईआरटी मस्ट है, इनको ही बार बार पढ़ें। और इसके लिए आप, इसके बाद आता है कि ये जो आधुनिक भारत है इसके लिए आपको क्या करना है। तो आधुनिक भारत के लिए आपको क्या करना है, आधुनिक भारत वाला जो हमारा पूरा सेगमेंट है इसके लिए आपको एक तो जो राजस्थान बोर्ड की बुक्स है भारत का राष्ट्रीय आंदोलन नाम से, उसको पढ़ना है, बहुत अच्छी बुक है। और चुनिंदा ही कुछ टॉपिक पढ़ने, पूरी नहीं पढ़नी है, तो इसको आप वहाँ से कवर कर सकते हो। इसके बाद हम बात करें तो अच्छी बुक एक स्पेक्ट्रम की अच्छी बुक आती है, उनके लेखक है राजीव अहीर, तो आप उससे इसको कवर कर सकते हो, पूरे का पूरा जो सेगमेंट है इसको आप कवर कर सकते हो। इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो खंड आता है वो आता है आधुनिक विश्व का इतिहास। 1950 ईस्वी तक का ही हमें पढ़ना है। तो आधुनिक विश्व का जो इतिहास है ये इसका फर्स्ट यूनिट का जो तीसरा खंड है, खंड से, उसमें हमें पढ़ना है। तो इसमें बहुत ही छोटा सा सिलेबस है इसका। पुनर्जागरण एवं धार्मिक पुनर्जागरण एवं धर्म सुधार है, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम और फ्रांसीसी क्रांति और औद्योगिक क्रांति है। 2021 के सिलेबस में जो अमेरिकन रिवोल्यूशन और फ्रांसीसी रिवोल्यूशन है इनको नया जोड़ा गया है, बाकी तो लगभग सेम है। और इसके बाद आता है एशिया और अफ्रीका में साम्राज्यवाद एवं उपनिवेशवाद, और फिर आता है विश्व युद्धों का प्रभाव। तो ये आपकी लगभग है वो ग्यारहवीं क्लास की जो राजस्थान बोर्ड की किताब है उससे आपका लगभग पूरा का पूरा है वो हो जाएगा। और इसके अलावा आप एन सी बिश्नोई की एक बुक आती है उसको भी पढ़ सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा मेरे को पर्सनल अनुभव के आधार पर बता रहा हूँ कि आप जो बुक्स है ना राजस्थान बोर्ड की कक्षा ग्यारह की विश्व का इतिहास नाम से बुक है उसको पढ़िए, बहुत अच्छा कंटेंट उसके अंदर दिया गया है। इसके अलावा आपको ज़्यादा नहीं कुछ पढ़ना है। इसके बाद हम देखते हैं कि इसकी जो यूनिट सेकंड है उसमें हमसे क्या पूछा जाता है। तो जो यूनिट सेकंड है फर्स्ट पेपर की जीएस वन की, उसमें हमारे आता है इकोनॉमिक्स, और इकोनॉमिक्स है उसमें जो पहला खंड है वो आता है भारतीय अर्थशास्त्र का। तो इसके अंदर पहले तो कुछ अलग चीज़ हुआ करती थी, जैसे कि थोड़ा जो अपने इकोनॉमिक्स के जो मौलिक अवधारणाएं हैं वो ज़्यादा हुआ करती थी, लेकिन इस बार जो 2021 का सिलेबस था उसमें काफ़ी चेंजेस करके इन्होंने बजट को इंक्लूड कर दिया है। तो इसमें हमें कृषि पढ़ना है, कृषि में वृद्धि हो गई, उत्पादकता की जो प्रवृत्तियां हैं वो, और खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र, फूड प्रोसेसिंग हो गया और फूड मैनेजमेंट हो गया, कृषिगत सुधार और चुनौतियां वगैरह हो गया, ये अच्छा है इसके अंदर। फिर आता है औद्योगिक क्षेत्र की प्रवृत्तियां, यानी कि पूरे का पूरा बजट को इसने इंक्लूड किया है। औद्योगिक नीति, औद्योगिक वित्त, उदारीकरण, वैश्वीकरण, निजीकरण, आर्थिक सुधार, अवसंरचना एवं आर्थिक वृद्धि, ये सब क्या है कि करंट रिलेटेड और बजट पर आधारित जो है टॉपिक है। इसके बाद आती है स्फीति, कीमतें, मांग पूर्ति प्रबंधन, केंद्र राज्य वित्तीय संबंध, ये आप पॉलिटी से कर ही सकते हो। इसके बाद राजकोषीय उत्तरदायित्व, बजट प्रबंधन अधिनियम, भारत में राजकोषीय सुधार, इन सबको पढ़ना है। फिर आता है बजटीय प्रवृत्तियां एवं राजकोषीय नीति, भारत में कर सुधार, नगद अनुदान, नगद हस्तांतरण यानी कि डीबीटी और अन्य संबंधित मुद्दे हैं। फिर राजस्व एवं व्यय की प्रवृत्तियां और इसके बाद आर्थिक गतिविधियों में सरकार की भूमिका, निजी सार्वजनिक एवं मेरिट की वस्तुएं, सामाजिक क्षेत्र जिसमें गरीबी, बेरोजगारी, असमानता, स्वास्थ्य एवं शिक्षा नीति, प्रभावी नियामक की समस्या, आर्थिक विकास में राज्य की भूमिका, भूमिका को पुनर्परिभाषित करना, रोजगार उन्मुख वृद्धि। तो इन सब के लिए आपके पास एक अच्छा सा सोर्स होगा। या तो आप किसी स्प्रिंग बोर्ड या सम्यक जो आर एस है उनके नोट्स ले सकते हो, उन इंस्टीट्यूट के अच्छे नोट्स आते हैं, या फिर आप एक मनमोहन शर्मा जो 2018 बैच के आर एस अधिकारी हैं, दूसरी रैंक है और राजस्थान सेकंड रैंक मिली थी उनको, उनकी एक बुक आती है, आप उसको पढ़ सकते हो। इसके बाद आती है वैश्विक अर्थव्यवस्था। तो वैश्विक अर्थव्यवस्था में क्या है कि वैश्विक प्रमुख वैश्विक जो आर्थिक मुद्दे और प्रवृत्तियां थी वो आ गई, वर्ल्ड बैंक आ गया, आईएमएफ आ गया, ये जो विश्व व्यापार संगठन है इसकी भूमिका आ गई, डब्ल्यूटीओ की, ये सतत विकास आ गया, जलवायु परिवर्तन आ गया। ये करंट रिलेटेड इशू है, इनको आप जो मनमोहन शर्मा सर की बुक है उनसे ही पढ़ सकते हो, उसमें सभी इंक्लूड दिया हुआ है। फिर आ गया राजस्थान की अर्थव्यवस्था। तो राजस्थान की अर्थव्यवस्था के लिए आपको जो सबसे ज़्यादा पढ़ना है खंड सह में वो है राजस्थान का जो बजट और आर्थिक समीक्षा है, उसको तो रट ही लेना है। ये पूरे का पूरा वही से उठाया गया है, ये मान के चलो कि लगभग कॉपी पेस्ट ही मान सकते हैं इसको, थोड़ा बहुत कुछ अलग है। तो ये पूरे का पूरा जो खंड है आपको कहाँ से पढ़ना है, ये आप मनमोहन शर्मा सर की बुक से पढ़ सकते हो और बजट और इकोनॉमिक सर्वे से आप वैसे भी पढ़ सकते हो, जैसे कि कृषि परिदृश्य हो गया, संसाधन एवं सिंचाई हो गई, कृषि एवं विपणन हो गया, डेयरी एवं पशुपालन हो गया। आप जब आर्थिक समीक्षा देखोगे तो उसमें ये टॉपिक बिल्कुल सेम मिल जाएंगे आपको, बिल्कुल नाम का चेंज नहीं किया है। ग्रामीण विकास एवं ग्रामीण अवसंरचना, पंचायती राज एवं राज्य वित्त आयोग, औद्योगिक विकास का संस्थागत ढांचा, औद्योगिक वृद्धियों, नवप्रवृत्तियाँ, खाद्य और ग्रामोद्योग, अवसंरचना विकास, विद्युत और परिवहन, अवसंरचना में निजी विनियोग और सार्वजनिक निजी सहभागिता परियोजनाएं, दृष्टिकोण और संभावनाएं, राजस्थान की प्रमुख विकास परियोजनाएं, राज्य बजट और राजकोषीय प्रबंधन, मुद्दे और चुनौतियां, राजस्थान की आर्थिक कल्याण योजनाएं। देखो ये योजनाएं वगैरह जो खंड है इसके लिए आपको एक राजस्थान सुजस नाम की मैगजीन आती है, राजस्थान सरकार की मंथली है, उसको आपको पढ़ना चाहिए, उसमें अच्छा कंटेंट मिलता है। राजस्थान गवर्नमेंट के जो प्रशासनिक अधिकारी होते हैं उनके द्वारा कुछ उसके अंदर लेख मिलते हैं उनके, तो उनको पढ़ने से आपका जो बेसिक समझ है वो विकसित होगी और आपको अच्छा कंटेंट भी उसमें मिल जाएगा। बुनियादी सामाजिक सेवाएं, शिक्षा, स्वास्थ्य, गरीबी, बेरोजगारी, सतत विकास, ये सब आपको आर्थिक समीक्षा, बजट वगैरह से मिल सकते हैं। इसके अलावा मनमोहन शर्मा सर की बुक है, उसको पढ़िए। इसके बाद आती है यूनिट थर्ड। तो जी एस वन की जो यूनिट थर्ड है उसके अगर हम बात करें तो इसमें कुल इन्होंने लगभग तीन चार सब्जेक्ट है वो छोटे छोटे इसके अंदर इंक्लूड किया है। समाजशास्त्र, प्रबंधन, लेखांकन और अंकेक्षण। तो इसमें जो खंड ए है वो है समाजशास्त्र और भारत में समाजशास्त्रीय विचार, इसके अंदर समाजशास्त्र के अंदर है समाजशास्त्रीय विचारों का विकास, भारतीय समाज में जाति एवं वर्ग परिवर्तन की प्रक्रियाएं, भारतीय समाज के समक्ष चुनौतियां जैसे कि दहेज, तलाक, बाल विवाह के मुद्दे, भ्रष्टाचार, सांप्रदायिकता, निर्धनता, बेरोजगारी, मादक पदार्थ व्यसन, कमजोर तबके विशेषकर दलित, वृद्ध और दिव्यांग, राजस्थान में जनजातीय समुदाय जैसे कि भील, मीणा, ग्रासिया, समस्याएं कल्याण। तो ये तो आप जो लक्ष्य वगैरह की बुक्स है जिसमें हम राजस्थान ज्योग्राफी में राजस्थान की जनजातियां पढ़ते हैं तो वहाँ से हो जाएगा। बाकी का जो ये है मुद्दे जो, तो इसके लिए आप पूरे के लिए ही है वो स्प्रिंग बोर्ड या सम्यक के नोट्स पढ़ सकते हो, अच्छे नोट्स आते हैं आजकल तो। और इनके लिए आरबीडी की बुक आती है ये। और इसके बाद अगर हम देखना चाहें तो आप इनको इंटरनेट के माध्यम से भी सर्च कर सकते हैं, जैसे इग्नू के नोट्स वगैरह हैं उनमें सोशियोलॉजी के टॉपिक है वो हमें इजीली मिल जाएंगे, तो हम वहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद आती है नेक्स्ट जो यूनिट है वो है प्रबंधन। तो प्रबंधन की बात करें तो पूरे का पूरा प्रबंधन वाला है। इसके अंदर जो हमारा पहले इकोनॉमिक्स में कुछ सेगमेंट हुआ करते थे वो प्रबंधन में जोड़ दिए, जैसे विपणन की आधुनिक अवधारणा, विपणन मिश्रण और ये जो धन के अधिकतमीकरण की अवधारणा हो गई, वित्त के स्रोत हो गए, फिर नेतृत्व के सिद्धांत शैलियाँ, उद्यमिता, अत्यावश्यक सेवाओं का प्रबंधन, ये सब जो है वो हमें कहाँ से करना है। इसके लिए एक आरबीडी की बुक आती है वो आप पढ़ सकते हो। इसके अलावा आपको सम्यक या जो स्प्रिंग बोर्ड अकेडमी है उसके नोट्स हमें मिल सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट लेखांकन एवं अंकेक्षण है। तो लेखांकन एवं अंकेक्षण जो खंड थर्ड है, यानी कि खंड स है यूनिट थर्ड का फर्स्ट पेपर का, तो उसमें लेखांकन की दोहरा लेखा प्रणाली का सामान्य ज्ञान, वित्तीय विवरण विश्लेषण की तकनीकें, उत्तरदायित्व एवं सामाजिक लेखांकन, अंकेक्षण का अर्थ एवं उद्देश्य, सामाजिक निष्पत्ति एवं दक्षता अंकेक्षण, सरकारी अंकेक्षण की प्रारंभिक जानकारी, निष्पादन बजट एवं शून्य आधारित बजट की सामान्य जानकारी, ये सब आरबीडी की बुक से कर सकते हो या फिर एक दृष्टि जो आईएएस है उन्होंने एक बुकलेट निकाली है, तो उसके अंदर ये आपको जो छोटे छोटे छः सब्जेक्ट हैं, जी एस वन की जो थर्ड यूनिट और जी एस थ्री की जो थर्ड यूनिट है वो उसके अंदर पूरी की पूरी इंक्लूड की गई है, आप वहाँ से इसको कवर कर सकते हो, अच्छी बुक्स है वो भी। इसके अलावा आपको समय क्या आर ये जो समय क्या स्प्रिंग बोर्ड आर है उनके नोट्स में मिल सकते हैं। तो अब हम देख लेते हैं कि जो फर्स्ट पेपर है वो कुल 200 अंक का होता है। यहाँ पर अगर हम देखें तो ये 200 अंक का होता है, तो 200 अंक के अंदर कुल तीन यूनिट है, कुल तीन यूनिट है। तो ये मानकर चलिए कि ये जो हिस्ट्री है वहाँ से लगभग पैंसठ मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इकोनॉमिक्स इससे भी लगभग क्या है कि पैंसठ के आसपास ही अंक के यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लगभग यहाँ से भी पैंसठ यानी कि 65 अंक के जो क्वेश्चन है वो पुट किए जाते हैं। और इसके बाद थर्ड यूनिट है समाजशास्त्र, प्रबंधन, लेखांकन एवं अंकेक्षण, यहाँ से लगभग 60 जो मार्क्स है उसके जो सवाल है वो पूछे जाते हैं। तो इसमें जो कुल तीन खंड है थर्ड यूनिट के, तो तीनों भी ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के हो गए। जो सोशियोलॉजी है वो बीस अंक का पूछा जाता है, प्रबंधन है वो बीस अंक का पूछा जाता है और ऑडिटिंग एवं अकाउंटिंग है ये भी ट्वेंटी अंक का पूछा जाता है। और चैनल को सब्सक्राइब करना। और इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जिसमें हम जो हमारे पेपर सेकंड है और पेपर थर्ड है, पेपर फोर्थ है, उनके बारे में चर्चा करेंगे कि क्या-क्या टॉपिक रहेंगे और आपके लिए, आपको उनके लिए कौन सी बुक्स है वो पढ़नी है। धन्यवाद साथियों।